Hello and welcome to the Polity Current Affairs session on Competition Community's YouTube channel. मैं हूं निखत परवीन खान और आज के इस current affairs के वीडियो में हम एक से आठ सितंबर यानी सितंबर के फर्स्ट वीक के जो पॉलिटी से रिलेटेड current affairs हैं उसे कवर करने वाले हैं। देखिए, क्योंकि हम सेक्शनल current affairs आपके सामने प्रेजेंट करते हैं तो ऐसा पॉसिबल नहीं होता कि हर सेक्शन से हर वीक आपके लिए रेलेवेंट एकदम ऐसे कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहे। जैसे कि पॉलिटी के सेक्शन में कोई विधेयक पारित हुआ हो, कोई पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट हुई हो, कोई समिट हुआ हो, या ऐसा कोई डिसीजन जो स्ट्रिक्टली पॉलिटी हिस्ट्री से रिलेटेड है, वही चीज़ इंपॉर्टेंट होती है। तो कभी कभार ऐसा होता है कि वी सी की बहुत सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, या इवन कई बार ऐसा होता है कि एक भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ एक वीक में नहीं है तो मैं उस चीज़ उस टाइम उस वीक में उसे कवर नहीं करती। तो do not panic, जो भी चीज़ें आपकी एग्जाम के लिए रेलेवेंट हैं, जब जहाँ जो चीज़ें ज़रूरी हैं उनको मैं ज़रूर आपके सामने लेकर के आऊँगी। जैसे कि जो अगस्त के लास्ट वीक का पार्ट है उसमें बहुत ज़्यादा कुछ करंट में पॉलिटी के सेक्शन में नहीं हुआ, इस वजह से मैंने उसमें नहीं बनाया। उसके पहले का जो आपका पंद्रह दिन का करंट है वो आपकी में अवेलेबल है। एक से आठ सितंबर में कुछ तीन चार घटनाएं हुई हैं जिसे आज के वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो do not panic, current affairs के सभी वीडियोस आपको मिलेंगे सही वक्त पर, सारी ज़रूरी न्यूज़ जो आपके एग्जाम के लिए ज़रूरी है वो आपको मिलेगी। ठीक है, so with that let us first have a look on important news of last week news flash में। तो सबसे पहली जो न्यूज़ है वो है केरल विधानसभा में विवादास्पद विश्वविद्यालय कानून संशोधन विधेयक दो हज़ार बाईस पारित किया गया। तो केरल में जो राज्यपाल के और वहाँ की जो माकपा सरकार के बीच में कुलाधिपति से संबंधित विवाद था, कुलपति की नियुक्ति संबंधित विवाद था, उससे रिलेटेड एक लॉ पास किया गया। क्या है वो हम देखेंगे। दूसरा है झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने विश्वास प्रस्ताव जीता। तो पिछले कुछ दिनों से झारखंड में जो हेमंत सोरेन की सदस्यता पर सवालिया निशान उठ रहे थे, हेमंत सोरेन जिस विवाद में फंसे हुए थे, उसे एक पॉजिटिव वे में हेमंत सोरेन के पक्ष में एक बात आई है और वो ये है कि वहाँ पे उन्होंने वोट ऑफ ट्रस्ट या वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जीत लिया है। क्या था हेमंत सोरेन मामला और अब आगे की राह क्या है वो हम देखने वाले हैं। तीसरा है ब्रिटेन को वहाँ के नए मुख्य वहाँ के नए प्रधानमंत्री मिल गए हैं और वो हैं Liz Truss. And last news is very factual, Rajpath का नाम बदलकर कर्तव्य पथ किया गया। तो नई दिल्ली के राजपथ में को अब कहा जाएगा क्या? कर्तव्य पथ। ठीक है, तो ये चार न्यूज़ है, एक एक करके हम कवर करते हैं। सबसे पहले केरल संशोधन बिल।
तो ऐसा है भाई कि कुछ समय पहले से वहाँ के जो राज्यपाल हैं आरिफ मोहम्मद खान और वहाँ की जो माकपा के नेतृत्व वाली एलडीएफ की गवर्नमेंट है, उनके बीच में कन्नूर विश्वविद्यालय जो है, कन्नूर यूनिवर्सिटी, उसके कुलपति की नियुक्ति से संबंधित कुछ विवाद चल रहा था। राज्यपाल ने राज्य सरकार को कुलपति की जो नियुक्ति है, कन्नूर विश्वविद्यालय कुलपति की नियुक्ति, उससे रिलेटेड कुछ आलोचना की थी राज्यपाल ने। तो सरकार चाहती थी कि इस जो घटना है जिसमें राज्यपाल ने सरकार की आलोचना की है उसकी पुनरावृत्ति ना हो, फिर से ये दोहराई ना जा सके। कहीं ना कहीं आप जानते होंगे कि राज्यपाल की शक्तियां राज्य स्तर पर थोड़ी ज़्यादा होती हैं और राज्य सरकार से एकदम बाध्य नहीं होता, जिस तरह से राष्ट्रपति केंद्र में केंद्र सरकार से बाध्य होता है। तो राज्यपाल कई मामलों में अपना संवैधानिक डिस्क्रिप्शन का इस्तेमाल करता है, कई मामलों में उसकी संवैधानिक शक्तियाँ जो होती हैं वो थोड़ी ज़्यादा होती हैं, वो आलोचना करता है तो उसका भी महत्व काफ़ी ज़्यादा होता है। तो स्टेट गवर्नमेंट क्या चाह रही है, बस गवर्नर ऑफ the state को उतने पावर्स ना मिले, ठीक है। तो जो जो इनके अधिकार क्षेत्र में जो विधानसभा जो जो संशोधन कर सकती है ऐसे बिलों पर, ऐसी किसी नियमों पर, वो वो करके उनके अधिकारों पे कटौती कर दे। तो कुल मिला के ये जो संशोधन विधेयक पारित हुआ है, इसमें राज्यपाल के जो कुलाधिपति रहते हुए शक्तियां होती है उसमें कटौती की गई। आप सब ने पढ़ा है इस बात को, जब भी आपने पॉलिटी में गवर्नर पढ़ा है, कि उसकी एक कार्यकारी शक्ति होती है राज्यपाल की, कि वो जिस जितनी स्टेट की यूनिवर्सिटीज़ होती है उसका वो चांसलर होता है, यानी कुलाधिपति होता है, ठीक है। कुलाधिपति रहते हुए उसके पास बहुत सारे कार्य और शक्तियां होती हैं उन यूनिवर्सिटीज से संबंधित। बस उन्हीं शक्तियों में राज्यपाल के कुलाधिपति का जो पद है, उन्हीं शक्तियों में कुलाधिपति के रूप में उसके पास जो शक्तियां हैं उसमें कुछ कटौती करने का ये विधेयक पारित हुआ है केरल के विधानसभा। तो ये था इसका बैकड्रॉप। अब इसका परिणाम क्या, तो अभी परिणाम स्वरूप राज्य के विश्वविद्यालयों के कुलाधिपति के रूप में राज्यपाल की शक्तियों को कम किया जाएगा। विधेयक कुलपति की नियुक्ति के लिए खोज समिति के ढांचे को बदलता है। सदस्य संख्या तीन से बढ़ाकर पांच कर दी गई। पहले समिति में राज्य, यूजीसी और विश्वविद्यालय में नामांकित सदस्य थे। अब मैंने कहा कि कटौती की गई, तो कैसी कटौती की गई? दरअसल क्योंकि गवर्नर ऑफ द स्टेट खुद स्टेट यूनिवर्सिटीज़ का चांसलर था, रहता है, तो जितने वाइस चांसलर्स होते हैं ना, कुलपति, उनकी जो नियुक्ति होती है वो ये स्वयं करता है। कुलपतियों की जो नियुक्ति होती है वो स्वयं करता है राज्यपाल। अब वो खुद से कैसे करता है भाई? डिस्क्रिशनरी, टोटल डिस्क्रिशनरी या विवेकाधीन शक्ति तो है नहीं ना इसकी, तो वो कैसे करता है? एक बाकायदा पैनल बनता है, एक खोज समिति या सर्च समिति बनती है जिसमें तीन मेंबर्स रहते हैं, जिसमें स्वयं राज्यपाल रहता है, उसके अलावा यूजीसी और विश्वविद्यालय से कुछ नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं, ठीक। और उसके ये लोग सब मिलकर के राज्यपाल को एक पैनल सजेस्ट करते हैं और पैनल में कि भाई ये ये लोग हैं पैनल मतलब कुछ लोगों का नाम फॉरवर्ड करेंगे राज्यपाल के पास कि भाई ये ये लोग हैं जिनको बनाया जा सकता है कुलपति, और राज्यपाल अपने पसंदीदा व्यक्ति को कुलपति नियुक्त कर देगा, यानी कुछ मल्टीपल ऑप्शंस उसको दिए जाते हैं। तो यहाँ पर थोड़ी सी ज़्यादा पावर्स दिख रहे हैं राज्यपाल के। तो यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट अब चाहती है भाई इस संशोधन के जरिए किया यह गया है कि राज्यपाल को पहली बात तो सरकार की जो मर्जी उसे बाध्य कर दिया जाए इस मामले में, यानी कुलपति की नियुक्ति के मामले में वो सरकार की सहमति से बाध्य हो जाए। कुलपति वही नियुक्त हो जो सरकार चाहती है। एक लाइन में क्या कहूँ मैं, कुलपति वही नियुक्त हो जो जिसको सरकार चाहती है। साथ ही साथ जो सर्च कमेटी है उसमें पैनल के मेंबर्स भी बढ़ाए गए हैं, और ये भी बोला गया जैसे प्रेजेंट का है कि तीन लोग रहते हैं तो तीन में से दो ने अगर बोल दिया, तीन में से दो ने बोल दिया कि भाई ये मेंबर बनना चाहिए तो वो आधिकारिक मान लिया जाएगा, फिर राज्यपाल को उसकी बात माननी ही पड़ेगी। पहले ऐसा था ना कि एक जो फाइनल पैनल पैनल सेलेक्ट हुआ, पैनल में से कोई एक मेंबर को राज्यपाल अपने से कर देता था। अब ऐसा कि पैनल सिलेक्शन से लेकर व्यक्ति सिलेक्शन तक की मेजॉरिटी देखी जाएगी, और उसमें भी लास्टली ऐसा होगा कि जो सरकार जिसको बोलेगी उसको राज्यपाल को कुलपति नियुक्त करना पड़ेगा। कुल मिलाकर के अगर आप एकदम साधारण भाषा में चाहते हैं तो राज्यपाल जो चांसलर होता है स्टेट यूनिवर्सिटीज़ का, उसके पास जो वाइस चांसलर है उसकी नियुक्ति का एक बहुत इंपॉर्टेंट पावर होता है। यहाँ पर उस पावर की कटौती की गई है और अब ये ऐसा कुछ कानून बना है जिससे अब राज्यपाल जो राज्य सरकार है उसके कहने से बाध्य हो जाएगा कि वो जो चाहेगी उसी को कुलपति बनाया जाएगा। दरअसल बैकग्राउंड में मैं बहुत सारी चीज़ बताई थी, मैंने आपको वो मामला बताया कुन्नूर विश्वविद्यालय वाला, उसके अलावा असिस्टेंट प्रोफेसर के पद पर किसी विधायक की पत्नी को अभी सिलेक्शन हुआ था, उस पर भी रिलेटेड कुछ विवाद हुआ था। तो ऐसे मामले बहुत सारे चल रहे थे। तो फाइनली ऐसा हो रहा था कि राज्यपाल बहुत हस्तक्षेप कर रहे थे, राज्यपाल और सरकार के बीच में एक तरह का विरोधाभास आ रहा था। तो यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट चाहती है कि राज्यपाल इतना ज़्यादा वास्तविक रूप से इंटरफेयर ना करे और इस वजह से राज्य विधानसभा में बिल पारित करवाया गया। क्लियर है बात? ठीक है, तो आप जानते हैं ये कौन सी चीज़ से रिलेटेड, राज्यपाल की एक कार्यकारी शक्ति होती है कि वो स्टेट यूनिवर्सिटीज़ का कुलाधिपति होता है, बस उसी से संबंधित ये वाली न्यूज़ है। फाइन, ठीक, बढ़ते हैं हम अगली न्यूज़ पर। झारखंड मामला, भाई झारखंड विवाद आप कुछ दिनों से देख ही रहे होंगे और उसमें एक पॉजिटिव पहलू जो हेमंत सोरेन के लिए आया है वो ये कि इन्होंने वोट ऑफ ट्रस्ट यानी विश्वास मत जीत लिया है। इक्यासी सदस्यीय विधानसभा में 48 मतों के साथ विश्वास प्रस्ताव जीता। तो झारखंड की जो विधानसभा है इट हैज़ 81 मेंबर्स, जिसमें से 48 लोगों ने हेमंत सोरेन के पक्ष में वोट डाला और इस तरह से उनकी सरकार बच गई। देखो, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस या वोट ऑफ ट्रस्ट यदि सरकार जीत जाती है, इसका मतलब यानी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस या वोट ऑफ ट्रस्ट यदि सदन में पारित हो जाता है, इसका मतलब सरकार रहेगी। ठीक है, अक्सर लोग नो कॉन्फिडेंस मोशन और वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में कंफ्यूज होते हैं, तो ध्यान रखिएगा, अविश्वास प्रस्ताव या नो कॉन्फिडेंस मोशन यदि सदन में पारित होता है तो सरकार गिर जाएगी, लेकिन वोट ऑफ कॉन्फिडेंस या विश्वास मत यदि सदन में पारित होता है तो सरकार बच जाएगी। दोनों का जो इम्पैक्ट है वो ऑपोजिट होता है। अविश्वास प्रस्ताव मतलब सदन को वर्तमान सरकार पर विश्वास नहीं रहा तो किसी ने अविश्वास प्रस्ताव विपक्ष में से लाया होगा, अगर वो पारित हो गया तो सरकार गिर जाएगी। वोट ऑफ कॉन्फिडेंस मतलब सरकार पे विश्वास है क्या, ये पूछा जा रहा है। पहले में क्या है, क्या सरकार पर तुमको विश्वास नहीं है? ज्यादातर लोगों ने बोले हाँ नहीं है तो गिर जाएगी सरकार, नो कॉन्फिडेंस मोशन में। पर विश्वास मत में क्या होता है, ये पूछा जा रहा है कि क्या तुमको सरकार पर विश्वास है, तो पारित होने का मतलब है कि हाँ हमको विश्वास है तो सरकार बनी रहेगी। तो क्या कहा मैंने, अविश्वास प्रस्ताव पारित होने से सरकार गिर जाती है, विश्वास मत पारित होने से सरकार बनी रहती है। तो यहाँ पे विश्वास मत रेस किया गया था, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस रेस किया गया था और इसमें हेमंत सोरेन के पक्ष में इक्यासी में से अड़तालीस वोट मिले, जिससे सरकार अब बनी रही। ठीक है, तो इस तरह से जो उनके मुख्यमंत्री के पद पर या उनकी सरकार पर आंच आ रही थी, वो जो आंच आ रही थी उससे तो इनको छुटकारा मिलकर अभी भी इनका जो पद है वो कुछ संकट के दायरे में है। वो क्या है समझते हैं। जैसे कि मैंने लिखा है कि अब भी कुर्सी संकट के कुर्सी पर संकट के बादल हैं और क्योंकि झारखंड मुक्ति मोर्चा को कांग्रेस और दूसरे कुछ दल सपोर्ट करते हैं तो ये जो 48 वोट मिले हैं उसमें जेएमएम के अलावा जो कांग्रेस है और कुछ एक दो जो आपके सहयोगी दल हैं उन लोगों ने वोट डाले। भाजपा इसके अगेंस्ट है। एक्चुअली भाजपा ने ही कंप्लेन भी दर्ज की थी राज्यपाल रमेश बैस के पास, तो इसलिए भाजपा ने इस वोटिंग के दौरान वॉकआउट किया था। ठीक है, कुर्सी पर अब संकट कैसे है देखिए। राज्यपाल रमेश बैस अगर सोरेन की सदस्यता खत्म कर देते हैं तो उन्हें सीएम की कुर्सी छोड़नी पड़ जाएगी और मामला जो है वो है लाभ के पद पे। अब इसको समझिए पूरे दोनों सिनारियों को इन दोनों पॉइंट से रिलेटेड। आपने सुना होगा जब ये मामला या विवाद शुरू हुआ था तब ये था कि जो चुनाव आयोग है, इलेक्शन कमीशन है, उसने एक सिफारिश की थी शिकायत के रूप में कि हेमंत सोरेन ने मुख्यमंत्री के पद पर रहते हुए रांची के अनगढ़ा में कुछ पत्थर की खदानों को अपने नाम पर लीज पे लिया था। क्या कहा मैंने? रांची के अनगढ़ा में कुछ पत्थर की खदानों को अपने नाम पर लीज लिया था, जो कि सीधा सीधा जनप्रतिनिधि अधिनियम के और लाभ के पद के कॉन्सेप्ट के खिलाफ है। आप एक बात जानते हैं अगर आपने संसद पढ़ी है, पहला ये कि यदि अगर मैं स्टेट लेवल की बात करूं तो यहाँ पे बात विधायकों की हो रही है, तो उनके लिए भी यही सेम चीज लागू होती है कि जो भी जनप्रतिनिधि है, चाहे सांसदों की बात करें चाहे विधायकों की बात करें, वो किसी लाभ के पद में नहीं होने चाहिए, ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में नहीं होना चाहिए, यानी किसी तरह से सरकार की तरफ से उन्हें सरकारी मुनाफा नहीं मिलना चाहिए, चाहे वो सैलरी हो चाहे वो कोई कॉन्ट्रैक्ट मनी हो, चाहे वो कोई टेंडर हो, उनको कोई लाभ नहीं मिलना चाहिए, चाहे सैलरी, चाहे कॉन्ट्रैक्ट मनी, चाहे कोई टेंडर, कोई भी ऐसा लाभ का पद उनका नहीं होना चाहिए, ठीक है। और ऐसा है कि यदि आप मंत्री बन भी जाते हैं तो उसके बाद आपको ऐसा रहता है कि उसके बाद मंत्री बन जाने के बाद या सांसद या विधायक बन जाने के बाद आप सरकार की तरफ से जारी कोई भी संविदा, टेंडर, कॉन्ट्रैक्ट को अपनी किसी कंपनी के जरिए हासिल भी नहीं कर सकते। मान के चलिए मैं सरकार की एक का एक हिस्सा हूँ और मैं किसी कंपनी में शेयर भी रखती हूँ, मेरी कोई ओनरशिप की कंपनी भी है, तो जब मैं सरकार का सरकार की तरफ से ठेका जारी हो रहा है और मैं अपनी ही कंपनी को दिलवा दूँ, तो इस तरह से ये भी जो है ये लाभ के पद में आता है। और ये जो आधार है जो आप सुनते हैं रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पीपल एक्ट 1951, जिसको हम जनप्रतिनिधि अधिनियम कहते हैं, उसका एक सेक्शन होता है सेक्शन 8 और सेक्शन 9। जनप्रतिनिधि अधिनियम सेक्शन 8 और 9 में, गौर से सुनिए इसको, जनप्रतिनिधि अधिनियम के सेक्शन 8 और 9 में जो भी आपके सांसद होते हैं या राज्य स्तर पे जो विधायक होते हैं, उनकी निर्भरताओं के कारण दिए गए हैं कि उन्हें किन किन आधारों पर आपका डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। आप पढ़ते हैं ना कि यदि वो पागल हो गए, यदि वो दिवालिया घोषित हो गए, यदि वो अपराधी सिद्ध हो गए, किसी लाभ के पद पर आ गए, ऐसे करके पॉइंट्स पढ़ते हैं। तो ये जनप्रतिनिधि अधिनियम में उनके डिस्क्वालिफिकेशन के ग्राउंड लिखे गए, ठीक है। इसका मतलब इसमें एक पॉइंट ये भी है कि यदि वो लाभ का पद हासिल कर लेते हैं तो भी डिस्क्वालीफाई कर दिए जाएंगे। बस इसी चीज़ का उल्लंघन मान रहा है चुनाव आयोग कि इन्होंने किया। इन्होंने मुख्यमंत्री रहते हुए एक पत्थर खदान को अपने नाम से किसी कंपनी को लीज में दिलाया, यानी ये माना जा रहा है कि वो कंपनी इनके नाम पे है और ये लीज जो गवर्नमेंट की तरफ से आई है वो इनको मिली, इसका मतलब ये लाभ हासिल कर रहे, तो ये लाभ के पद के दायरे में आएगा, जो कि इस जनप्रतिनिधि अधिनियम के एक विधायक के रूप में उल्लंघन है और इसलिए इनके सदस्यता को रद्द करने की सिफारिश चुनाव आयोग ने की। और बिल्कुल औपचारिक रूप से बाद में भाजपा ने भी, जो वहाँ के राज्यपाल हैं रमेश बैस, उनके पास ये शिकायत की और अभी राज्यपाल का जो फैसला है वो पेंडिंग है। इस बीच में जब ये विवाद गरमाया कि भाई ऐसा ऐसा है, इन्होंने लीज पे ली, जो ऐसा नहीं कर सकते, देखो ये हर स्तर पर बात आती है ना। आपने पंचायतों और नगरीय निकायों में भी देखा होगा कि यदि आप पंचायत नगरीय निकायों का हिस्सा हैं तो और आप किसी आ, उसका हिस्सा रहते हुए आप नगर निकाय और पंचायत के सदस्य हैं और आप जो पंचायत नगरीय निकायों की तरफ से कॉन्ट्रैक्ट रिलीज हो रहा है, टेंडर रिलीज हो रहा है, लीज रिलीज हो रही है, कुछ भी ऐसा संविदा रिलीज हो रही है, उसको अगर आप खुद के नाम पर ले लेते हो, आप किसी कंपनी को दिला रहे हो जिसमें आपकी ओनरशिप है, आपका शेयर है, तो आपको सरकार की तरफ से मॉनेटरी लाभ हो रहा है जो आप नहीं कर सकते, वरना आपकी सदस्यता रद्द हो जाएगी। ये हर तरह के जनप्रतिनिधियों पर लागू होता है, इन पर भी होता है और आरपी के सेक्शन 8 और 9 में दिया गया। तो बात यही आ रही है कि ये ही साबित करना बचा है अभी कोर्ट में कि ऐसा इन्होंने किया है कि नहीं किया है। इस इस आरपीए के डिस्क्वालिफिकेशन की जितने ग्राउंड है आरपीए में किसी भी विधायक या सांसद के डिस्क्वालिफिकेशन के जितने ग्राउंड हैं उस आधार पर अगर किसी विधायक या सांसद को डिस्क्वालीफाई करना रहता है तो राष्ट्र प्रमुख उसको करता है। यानी सांसद को डिस्क्वालीफाई करना है तो प्रेसिडेंट करेगा और किसी विधायक को डिस्क्वालीफाई करना है तो राज्यपाल करेगा। इसका मतलब ये है कि अगर ये साबित हो जाता है कि हेमंत सोरेन ने लाभ के पद वाले क्लॉज का उल्लंघन किया है और वो लीज अपने नाम पर ली है जिससे उनको किसी तरह का मॉनेटरी फायदा हुआ है और ये साबित हो जाता है, तो वहाँ के जो राज्यपाल हैं झारखंड के, उनके पास ये अधिकार है कि विधायक के रूप में उनको हटा दिया जाए। ठीक है, ठीक। अब बात आती है कि यहाँ तक मामला अभी पहुंचा ही नहीं, अभी राज्यपाल जांच कर रहे हैं। इससे ही पहले ये आरोप लगते ही वहां पे राजनीति गर्मा गई। जो विपक्षी दल हैं वो लोगों ने विश्वास मत लाने की बात की कि भाई ऐसा ऐसा किया है इन्होंने, इनकी जो प्रतिष्ठा है, इनकी जो गरिमा उस पर आँच आई, तो इसका जो फायदा विपक्षी दल उठाते हैं कि भाई अभी साबित होना तो बचा है, लेकिन ऐसा किया ये सार्वजनिक रूप से, ऊपर से चुनाव आयोग ने कंप्लेन की है, तो अब तो ऐसा है कि सरकार बनी रहेगी कि नहीं, इस बात पर बात हो रही थी। तो पहले तो वोट ऑफ ट्रस्ट लिया गया। वोट ऑफ ट्रस्ट में ऐसा है कि बाकी के विधायक क्या चाहते हैं, सरकार बनी रहे कि नहीं, इतना बड़ा आरोप लग रहा है मुख्यमंत्री के ऊपर, तो इसलिए वोट ऑफ ट्रस्ट लिया गया। लेकिन वोट ऑफ ट्रस्ट में जेएमएम जीत गई, ठीक है, झारखंड मुक्ति मोर्चा जीत गई कि भाई विधायकों को इस जेएमएम से कोई दिक्कत नहीं है, सरकार बनी रहेगी। लेकिन इनकी कुर्सी पर इसलिए खतरा है कि अगर ये साबित हो जाता है कि इन्होंने लाभ का पद हासिल किया तो ये विधायक के रूप में डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। और आप एक चीज़ जानते हैं कि मंत्री बने रहने के लिए विधायक होना ज़रूरी है। पढ़ा है आपने, पढ़े हमने आर्टिकल 163, 164, 165, इन चीज़ों में आता है, ठीक है, जो राज्य मंत्री परिषद के लिए आपके जो क्लॉजेस दिए गए उसमें आता है कि यदि आप मंत्री रहना चाहते हैं तो विधायक होना जरूरी है। तो सरकार बनी रहेगी इस वोट ऑफ ट्रस्ट को जीतने से, लेकिन अगर कल को राज्यपाल इनको विधायक के पद से हटा देते हैं तो इनका मंत्री पद, मुख्यमंत्री पद खतरे में आ जाएगा। फिर वही क्लॉज शामिल होगा कि छह महीने के अंदर अंदर तो ये मंत्री बने रहेंगे, छह महीने के अंदर अंदर इनको फिर से सदस्यता लेनी होगी, छह महीने के अंदर उन्होंने फिर से विधायक की सदस्यता नहीं ली तो मंत्री पद समाप्त हो जाएगा। यानी छह महीने की हद से इनको मोहलत मिलेगी, उससे ज्यादा नहीं। ये उस केस में होगा जब राज्यपाल ने इनको विधायक के पद से निर्हरित कर दिया या डिस्क्वालीफाई कर दिया। आधार क्या लेंगे वो अगर वो डिस्क्वालीफाई करते हैं, अगर ये मामला साबित हो गया कि हाँ भाई इन्होंने लाभ के पद का जो क्लॉज था आरपीए सेक्शन 8-9 में इसका उल्लंघन किया, ठीक है, तो कुछ चीजें पेंडिंग है, इनकी सदस्यता, इनका पद पेंडिंग है, पर सरकार बनी रहेगी, ये तय हो गया है। ठीक है, I hope आपको ये पूरा मामला समझ में आया होगा। तो फिलहाल आधा खतरा टला है, आधा बचा है, ठीक है। So that is it about this. कुछ चीज़ें थी जो आपके पॉलिटी से रिलेटेड थी, जैसे जनप्रतिनिधि अधिनियम, जैसे कि हेमंत सोरेन की सदस्यता पर खतरा क्यों है और ये पूरा विवाद जो पॉलिटिक्स रिलेटेड है इसको मैंने समझाने की कोशिश की। कोई भी डाउट हो तो आप नीचे पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे की कुछ नॉर्मल सीधी सादी न्यूज़ पर। इसमें बहुत ज़्यादा कोई पेच नहीं है पॉलिटी का, डायरेक्ट न्यूज़ है अपॉइंटमेंट से। तो बहुत दिनों से हम सोच रहे थे कि जो भारत के ऋषि सुनाक हैं मूलवंशी, वो ब्रिटेन में राज करेंगे, बट ऐसा हो नहीं पाया। फाइनली एक क्लोज जो द्वंद्व था उसमें वहाँ की सांसद लिज ट्रस इस चुनाव को जीत गई और इस तरह से बोरिस जॉनसन के बाद ये ब्रिटेन की नई प्रधानमंत्री बनी। ऋषि सुनाक को उन्होंने हराया। परिणाम में लिज ट्रस को 81,326 वोट मिले और ऋषि सुनाक को 60,399 वोट मिले। तो इस तरह से लिज ट्रस प्रधानमंत्री वहाँ की नियुक्त की गई आफ्टर बोरिस जॉनसन। तो जब ये द्वंद्व स्टार्ट हो रहा था या ये बहुत चर्चा में था तो ऐसा लग रहा था ऋषि सुनाक वहाँ के प्रधानमंत्री बन जाएंगे। तो मुझे उस वक्त जो अंतिम मुगल बादशाह है बहादुर शाह ज़फ़र, उनका एक शेर याद आता था कि गाजियों में जब तलक बू रहेगी ईमान की, तख्त लंदन तक चलेगी तेग हिंदुस्तान की। सुना है कभी इस शेर को? तो अगर मान के चले ऋषि सुनाक वहाँ पे बन जाते तो तख्त लंदन तक हिंदुस्तान की तेग जल जाती। तो बहरहाल ऐसा हो नहीं पाया। क्लोज एनकाउंटर में लिज ट्रस जो हैं ये जीत गई और ऋषि सुनाक हार गए। वो वहाँ की नई प्रधानमंत्री बनी और लिज ट्रस जो हैं वो गवर्निंग कंजर्वेटिव पार्टी की नई नेता चुनी गई है। मतलब अभी जो पार्टी है वहाँ पे वो कंजर्वेटिव पार्टी है, ठीक है, तो उसकी नई प्रधानमंत्री ये चुनी गई। महारानी एलिजाबेथ द्वितीय ने लिज ट्रस को ब्रिटेन का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया। यहाँ के जैसे ही वहाँ पर भी जो राज प्रमुख होते हैं, हेड ऑफ स्टेट होते हैं, वो प्रधानमंत्री की नियुक्त करते हैं। जैसे कि यहाँ पे राष्ट्रपति नियुक्ति करते हैं, वैसे वहाँ पे जो किंग या क्वीन या क्राउन होंगे वो नियुक्ति करेंगे। तो इस वजह से क्वीन एलिजाबेथ ने उन्हें नियुक्त किया। चुनाव नतीजों में भारतीय मूल की सांसद ऋषि सुनक को हराया और ये परिणाम रहे, हम ऑलरेडी देख चुके हैं। लिज ट्रस की बात करें तो इनका जन्म ऑक्सफोर्ड में हुआ था। 2010 में ये एक सांसद बनी थी और वहाँ से इनकी राजनीति का सफ़र शुरू होता है, ठीक है। तो बस इतनी बातें, स्टैटिक है, आपको बहुत ज़्यादा, सॉरी डायनेमिक है, बहुत ज़्यादा स्टैटिक बातें इसमें ध्यान नहीं रखनी, ठीक है। चलिए और एक लास्ट न्यूज़ हम देख लेते हैं जो कि डायरेक्टली एकदम फैक्चुअल है और वो है राजपथ का नाम बदलकर कर्तव्य पथ किया गया। तो राष्ट्रपति भवन से इंडिया गेट के बीच जो 3.20 किलोमीटर लंबा राजपथ है उसका नाम बदलकर कर्तव्य पथ किया गया है। इस कर्तव्य पथ को सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के तहत विकसित किया गया। आप जानते हैं नया आपके पार्लियामेंट की बिल्डिंग बन रही है सेंट्रल विस्टा नाम से, तो उसके लिए बहुत सारे नए नए इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं। उसमें से एक इनिशिएटिव ये भी है कि इस पर्टिकुलर पथ का नाम अब से कर्तव्य पथ होगा।
नई दिल्ली नगर पालिका परिषद में नाम बदलने के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है और बैठक की अध्यक्षता विदेश एवं संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने वहां पर की है। बहुत ज़्यादा कोई स्टैटिक पार्ट नहीं है, बस ये जो सेंट्रल विस्टा पार्लियामेंट का प्रोजेक्ट चल रहा है, नई पार्लियामेंट बिल्डिंग का प्रोजेक्ट चल रहा है, उसके तहत ये नामकरण किया गया है। आपको सिर्फ डायनेमिक पार्ट इसका याद रखना है। तो अब राजपथ नहीं, कर्तव्य पथ पे झांकियां निकलेंगी हमारे आज़ादी के महोत्सवों की। Fine with that. So that is it. इतनी ही चीज़ें थी जो इस पर्टिकुलर फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर की मुझे पॉलिटी के सेक्शन में कवर करनी थी। आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई हो। कहीं कोई डाउट हो तो आप डाउट सेक्शन में पूछ सकते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीक, अगले वीक के current affairs के पॉलिटी के सेक्शन के मुद्दों के साथ। Thank you so much.